Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel. My name is Luxmi Shanker. SEO course में आज हम लोग डिस्कस करेंगे SEO for single page website. तो जब भी बात आती है Single Page Website की तो इस बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, बहुत लोग मतलब ये पूछते हैं कि Single Page Website बनाना चाहिए या multi-page website बनाने चाहिए। तो ये दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट पर्पज के लिए होते हैं, लेकिन यदि आप SEO पॉइंट ऑफ व्यू से पूछोगे तो SEO पॉइंट ऑफ व्यू से सिंगल पेज में आपको ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिलते हैं, यानी SEO आप ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पाते हो। मल्टीपल पेजेस में डेफिनेटली SEO करने के बहुत ज़्यादा स्कोप होते हैं, वहाँ पर लाइक कंटेंट ज़्यादा होता है, वहाँ पे पेज वाइज करते हैं तो वहाँ पे SEO के लिए ऑप्शंस होते हैं, लेकिन सिंगल पेज में बहुत लिमिटेड ऑप्शंस होते हैं SEO के पर्पज से यदि देखें तो। चलते हैं वेब हम लोग देख रहे थे, वहां से कुछ चीजें और क्लियर होगी। जैसे ये Single Page websites हैं, यहाँ पर आप देखो, आप ये किसी भी ऑप्शन पे जाते हो तो सेम पेज पे ही बस ये ऊपर नीचे स्क्रॉल करेगा। आप कहीं पे भी कंटेक्ट में जाते हो नीचे जाएगा, एप्लीकेशंस में आप जा रहे हो ऊपर आ रहा है, प्रोसेसेस में पर कैपेबिलिटीज में, तो सेम पेज पे ही बस ये ऊपर नीचे स्क्रॉल होता है। तो ये Single Page Website होते हैं इस टाइप के वेबसाइट। और एक दूसरी वेबसाइट देख लेते हैं, इसमें किसी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं किसी भी मेन्यू पर तो देखिए सेम पेज पे ही ये ले जा रहा है, किसी पे भी वो भी सर्व आपको देखने को मिलेगा कि सेम पेज पे ही ले जा रहा है, कॉन्टेक्ट सेम पेज पे नीचे लेके जा रहा है। इसमें आते हैं, इसको देखते हैं, सर्विसेज में जाते हैं, सर्विसेज में जाएंगे सेम पेज पे यहाँ पे लेकर के आ गया। एमेनिटीज में जाते हैं, यहाँ लेके आ रहा है। टेस्टिमोनियल्स में जाते हैं तो यहाँ पे लेकर के आ रहा है। एफएक्यू सेम पेज पे। तो ये देख रहे हैं कि हम लोग सेम पेज पे ही ये क्या करता है कि स्क्रॉल करता है। तो ये डिपेंड करता है आपके वेबसाइट का डोमेन, मतलब किस बिजनेस से रिलेटेड है, किस निश पे आपने बनाया है वेबसाइट, कैसा ब्लॉग है, इन सारी चीज़ों पे आपको डिपेंड करता है। अब आपकी वेबसाइट ऐसी है जिसमें कि कंटेंट बहुत ज़्यादा राइट नहीं करना है, आपको सिंपली एक जीयूआई देना है, कुछ कंटेंट रहे तो डेफिनेटली उसके लिए आपका Single Page Website सफिशियंट है, अच्छा है। लेकिन आप वहीं पे यदि देखें जहां पर कि आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट डालना है, इमेजेस कहीं कहीं डालने हैं, वीडियोस कहीं डालने हैं, तो वहां पर आपको multi-page website ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि इसमें आप कंटेंट ज़्यादा आप नहीं है, कंटेंट आप ज़्यादा यदि डालते हैं तो उसको कोई भी यूज़र आपके वेबसाइट पे जाएगा, स्क्रॉल करेगा, वो इतना यूज़र फ्रेंडली नहीं होगा जितना कि आप उसके लिए हर एक एक डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के लिए डिफरेंट डिफरेंट पेजेस आप क्रिएट कर देंगे, डिफरेंट डिफरेंट पेजेस बना देंगे, तो वो ज़्यादा उनके लिए होता है जिस पे कंटेंट ज़्यादा होता है, तो उसमें मल्टीपल पेजेस यूज़ करते हैं। अब इसमें देख लेते हैं कि क्या इसके Pros Cons होते हैं, इस चीज़ों को और डिटेल में डिस्कस करेंगे तो समझ में आ जाएगा। Pros में देखें तो डेफिनेटली जो Single Page Website होती है उसमें आप देखेंगे कि वो फास्टर पेज स्पीड होता है। इसमें आपको पेज स्पीड डेफिनेटली जब सिंगल पेज है तो पेज स्पीड आपको अच्छा मिलेगी। Simple and easy to use होता है, मोबाइल फ्रेंडली होता है, इसमें मतलब ज़्यादा पेजेज नहीं होते हैं, इजीली स्क्रॉल केवल ऊपर नीचे करना है, इसलिए मोबाइल फ्रेंडली होता है। इसमें आपको टारगेट है स्पेसिफिक ऑडियंस, यदि आपका एक सेट ऑडियंस है कि इसी टाइप के पर्टिकुलर ऑडियंस को टारगेट करना है, तब के लिए आपका Single Page Website सही है। इसमें PageRank यानी जो DA&PA होता है वो डेफिनेटली आपका, क्योंकि आप जैसे सपोज दैट कोई बैकलिंक्स बनाते हैं तो बैकलिंक्स जब बनाते हैं, जब मल्टीपल पेजेस होता है तो उसमें क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पे बैकलिंक्स बनते हैं। यहाँ पे क्या होगा, सारा बैकलिंक्स उसी एक पेज पे बनेगा, तो और या किसी कहीं पे दूसरे वेबसाइट पे भी इसका बैकलिंक जाएगा तो उसी सिंगल पेज का जाएगा, तो वहाँ पर इसकी authority, domain authority and page authority definitely अच्छा होगा। Can be more engaging than multi page website, मतलब ये ज़्यादा एंगेजिंग हो जाता है क्योंकि एक ही पेज पे होता है। And can be cheaper to create and maintain. इसको सिंपली किसी भी आप सीएमएस में वो कर सकते हैं, चाहे वर्डप्रेस हो, विक्स हो या ऐसे कोई भी सीएमएस पे इजीली आप बना सकते हैं। इसमें कोई ऐसा ऐसा डेवलपर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो इजीली मेंटेनेबल होता है और इजीली क्रिएट कर सकते हैं कम पैसे में। लेकिन इसमें इश्यूज क्या आती हैं, can be difficult to organise a lot of content. इसमें इजी नहीं होता है कि आप कंटेंट को इजीली मतलब प्लेस कर पाए, क्योंकि आपके पास यदि ज़्यादा कंटेंट होगा तो Single Page Website में सही से आप नहीं रख पाएंगे कंटेंट। और हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि जो सिंगल पेजेज होते हैं, अभी जो हम लोग देख रहे थे यहाँ पर एग्जाम्पल, यदि इस एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं तो इसमें जितने भी पेजेज होते हैं ये सारे पेजेज, अब जैसे ये एक पे ये जो है ये एक सेक्शन में डिवाइड है, ऐसे ही ये एक सेक्शन है, एक डिफरेंट सेक्शन है, एक डिफरेंट सेक्शन है। यहाँ पर जाएं तो यहाँ पे भी आप देखेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन बना दिए जाते हैं ऐसे पेजेस में सिंगल। ये एक सेक्शन हो गया, ये दूसरा सेक्शन है यहाँ पर, ये तीसरा सेक्शन हो गया, ये चौथा सेक्शन हो गया, पांचवा, ऐसे सेक्शन में डिवाइडेड होते हैं। तो आपको क्या समझना है, यदि SEO करना है, SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, तो आपको ये समझना है कि एक सेक्शन को एक पेज की तरीके से लीजिए, यानी एक टॉपिक के तरीके से एक सेक्शन को लेना है और उसी के अकॉर्डिंग SEO हमें करना है। तो इसमें और क्या-क्या चीज़ें नहीं हो सकती हैं वो चीज़ें हम लोग डिस्कस कर रहे थे। Like a can be difficult to organize a lot of content. इसमें इजीली कंटेंट मतलब आप इतने अच्छे से ऑर्गेनाइज नहीं कर पाते हैं। और इसके अलावा may not be as SEO friendly as multi pages website. इसमें SEO आपका SEO का स्कोप भी इतना नहीं होता है और SEO आप इतने अच्छे से नहीं कर सकते हैं। May not be suitable for businesses with complex message, जिसमें बहुत ज़्यादा मतलब कॉम्प्लेक्सिटी है, जिसमें बहुत ज़्यादा इन एंड आउट है, जिसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स की बात हो रही है, तो वहाँ पर सिंगल पेजेज सफिशिएंट नहीं होते हैं। जब हम लोग मतलब दोनों की बात करते हैं कि मतलब हमें क्या चूज करना चाहिए, सिंगल पेजेज या मल्टी पेजेज, तो वहां पर हमें एक क्वेश्चन से यदि ये तीन चार क्वेश्चन ध्यान रखेंगे तो हम लोगों को डिसाइड करने में इजी हो जाता है कि आपको Single page Website पे अपना वेबसाइट बनाना चाहिए या मल्टी पेज पे बनाना चाहिए। तो पहले तो ये है कि do I have one target audience और सेवरल। आपके पास जो ऑडियंस है वो क्या सेवरल मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑडियंस है या बिल्कुल टारगेट सेट ऑडियंस है। यदि टारगेट सेट ऑडियंस है तब आप सिंगल पेज में जाइए, नहीं तो यदि डिफरेंट टाइप के ऑडियंस है तो वहां पर आपको मल्टी पेज चूज करना चाहिए। Do I need to rank organically for multiple keywords topics और do I target one primary search intent. यदि केवल एक ही प्राइमरी सर्च इंटेंट पे ही रहना है आप सिंगल पेज पे जा सकते हैं, लेकिन जब मल्टीपल कीवर्ड को आपको टारगेट करना होता है तो आपको मल्टी पेजेज वेबसाइट के तरफ जाना चाहिए। Which site design will provide my users with the best possible web experience. ये आपको देखना होगा कि कौन सी डिजाइनिंग आप अपने वेबसाइट को लेकर चलेंगे जिससे कि यूजर को इजी होगा समझने में, यानी सिंगल पेज वाली या मल्टी पेज की। अब हम लोग सपोज that कि फाइनली आपको Single page Website बनानी ही है, तो Single page Website का SEO कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या उसमें एड ऑन कर सकते हैं SEO के साइड से, सो that कि आपकी वेबसाइट SEO फ्रेंडली हो और SERP page पे रैंक करे। तो इसमें कुछ चीजें हैं like create depth content for each section. जैसा मैंने इसमें बताया कि हर एक सेक्शन, हर एक टॉपिक जो होता है इसमें सेक्शन में डिवाइडेड होता है। तो जब सेक्शन में डिवाइड होगा तो ईच सेक्शन को आपको एक वेब पेज के तरीके से मानना चाहिए और उस सेक्शन को उसी के अकॉर्डिंग ऑप्टिमाइज करना चाहिए, यानी उसमें जो कंटेंट आप राइट कर रहे हैं वो थोड़ा डेप्थ में होना चाहिए। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि if website is in section, try to rank and optimize each section. हर एक सेक्शन को ऑप्टिमाइज करना चाहिए and you should use multiple H one. अब कहेंगे मल्टीपल एच वन तो हम लोग नहीं करते हैं, मल्टीपल जब पेजेज की बात करते हैं, जब वेबसाइट बनाने की बात करते हैं जहाँ मल्टीपल पेजेज होते हैं तो हम मल्टीपल एच वन तो यूज नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर आपके पास क्या है, एक ही पेज है लेकिन सेक्शन डिफरेंट डिफरेंट है, तो एक सेक्शन में एक एच वन आप यूज कीजिए और सारे H two to H six use कीजिए। ऐसे ही दूसरे सेक्शन में एक एच वन यूज कीजिए। तो इस तरीके से देखेंगे यदि आपके पूरे पेज पे सपोज दैट सिक्स या सेवन सेक्शंस हैं तो दैट मीन्स कि सिक्स या सेवन एच वन आ जाएंगे आपके। तो इस तरीके से आपको ऑप्टिमाइज करना चाहिए सो दैट कि आपके डिफरेंट डिफरेंट एक कीवर्ड्स हो जाएंगे और इस पे आप अपने वेब पेजेस को रैंक करा सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग मतलब ये समझ सकते हैं कि मैं तो ये कहूँगा कि SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से सिंगल पेजेज वेबसाइट इतना यूज़र फ्रेंडली नहीं होती हैं जितना मल्टीपल पेजेज वाले वेबसाइट होती हैं, वो ज़्यादा SEO फ्रेंडली होती हैं, उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं रैंक होने के। लेकिन यदि आपका Single Page Website है तो उसके भी कुछ बेनिफिट्स हैं, लाइक कि वो फास्ट होगा और वो मोबाइल फ्रेंडली होगा, वो, वो एक ही पेज पे मतलब सब कुछ होता है तो उसका डोमेन अथॉरिटी, पेज अथॉरिटी ज़्यादा होगा। तो ये सारे इसके बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन लिमिटेशंस भी बहुत सारे होते हैं। तो आई होप आपको आज क्लियर हो गया होगा कि Single Page Website के क्या बेनिफिट और क्या नुकसान है और कैसे यदि आपको सिंगल वेब पेज बनाना है तो उसका SEO कैसे करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you, thanks for watching.